हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। कैसे हो आप सब? आप सब बहुत अच्छे होंगे। आज हम क्या पढ़ेंगे? आज फिर से हमारा TEXTILE का क्लास स्टार्ट हो गया। आज TEXTILE का दूसरा क्लास है। कल हम लोगों ने TEXTILE में क्या पढ़ा था? वस्त्र विज्ञान एवं परिधान में क्या देखा था कल हमने TEXTILE में? कल हमने देखा था वस्त्र जो रेशे हैं, रेशों का वर्गीकरण हमने देखा था। रेशों के वर्गीकरण में प्राकृतिक रेशे में क्या-क्या आता है, कृत्रिम रेशों में क्या आता है, लंबाई के आधार पर रेशे कितने प्रकार के होते हैं, इन सब बारे में हम लोगों ने अच्छे से बात किया था। आज हम क्या देखेंगे, प्राकृतिक रेशों में हम देखे थे प्राकृतिक रेशों को तीन भागों में बांटा गया था। पहला क्या था, वानस्पतिक। पहला क्या था, वानस्पतिक, जिसे क्या कहते हैं, सेलुलोजिक। दूसरा क्या था, दूसरा था प्राणिज। प्राणिजों को क्या कहते हैं, प्राणिज से जो, जो प्राप्त रेशे हैं उसे क्या कहते हैं, प्रोटीन की प्रधानता होती है उसमें। उसमें कौन-कौन से आते हैं, इसको हमने देखा था। अगर जो पिछला वाला वीडियो नहीं देखे हो TEXTILE में, पहले पिछला वाला वीडियो देख लें, तभी जाके ये वाला वीडियो समझ में आएगा। आज दो क्लास है, आज दूसरा क्लास है, COTTON एवं कपास देखेंगे हम। COTTON को इंग्लिश में क्या कहते हैं, कपास को इंग्लिश में COTTON उसका नेम होता है। तो हम क्या देखेंगे, आज हम देखेंगे कपास के बारे में। बिना पिछले जो जिसको भी जो आज ये वीडियो देख रहे हैं, अगर पिछला वीडियो नहीं देखे हैं तो प्लीज़ पहले पिछला वीडियो देखें, फिर इसको देखें, तभी आपके समझ में आएगा, नहीं तो नहीं आएगा। ये TEXTILE है, ये माइंड को कंफ्यूज कर देगा सबके। तो पहले पहला, पहला वाला वीडियो देखें, फिर इसको देखें, तब जाके आपके माइंड में पूरा अच्छे से बैठेगा। तो अब आज हम क्या देखेंगे, आज हम देखेंगे COTTON को, कपास को देखेंगे। हम के, किस पर बात कर रहे थे, हम इस पर, इस पॉइंट पर बात कर रहे थे कि जो प्राकृतिक रेशे थे उसको हमने तीन भागों में कल पढ़ा था, तीन भागों में बांटा गया था। पहला था वानस्पतिक, दूसरा था प्राणिज और तीसरा क्या था, खनिज रेशा था। जो वानस्पतिक था उसको भी तीन टाइप के बांटे गए थे, तीन प्रकार में। जो वानस्पतिक रेशा था उसे क्या कहा, कहा गया था, सेलुलोजिक प्रधान रेशा कहा गया था, उसमें सेलुलोज की मात्रा बहुत ज़्यादा होती है। दूसरा क्या था, प्राणिज रेशा था। दूसरा प्राणिज रेशे में क्या मिलता था, न, क्या था उसमें प्रोटीन प्रधान रेशा था। उसमें दो टाइप के आते थे, क्या आता था, पहला था रेशम, दूसरा था ऊल। सिल्क और ऊल आता था। सिल्क में कौन से प्रोटीन पाया जाता है, तो फाइब्रिन पाया जाता है, और जो ऊल है उसमें कौन सा प्रोटीन पाया जाता है, कैरोटीन पाया जाता है ऊन में। और तीसरा क्या देखा था हमने, तीसरा देखा था खनिज रेशा। खनिज में सोना चांदी एस्बेस्टस आया था, तो ये आया था। अब हम इसमें क्या देखेंगे, जो प्राकृतिक में वानस्पतिक रेशे थे, जो प्राकृतिक रेशों में कौन सा रेशा था, वानस्पतिक रेशा था।
प्राकृतिक रेशों में जो सेलुलोजिक रेशा था, जो क्या था, वानस्पतिक रेशा था, इसको कितने भागों में बांटा गया था? इसको भी तीन भागों में बांटा गया था। एक क्या था, बीज से प्राप्त होने वाले रेशे, दूसरा क्या था, तने से प्राप्त होने वाले रेशे, तीसरा क्या था, पत्ती से प्राप्त होने वाले रेशे। इसको हम पढ़े थे, यहाँ तक सबको याद होगा। तो इसमें क्या आ रहा था, बीज वाले में क्या आ रहा था, कपास आ रहा था और कापोक आ रहा था। और तने वाले में तो ढेर सारा मनीला, आबा का क्या क्या आता है, इसमें ढेर सारे रेशे आ रहे थे, तो इसको हम नहीं देखेंगे। इसमें क्या आता है, लीलन, जूट, मनीला, अबाका, क्योर, हेम्प, रेमी, ये सब क्या आ रहे थे, इसमें आ रहे थे। और पत्ती वाले में दो रेशा आ रहा था, सिर्फ कौन सा आ रहा था, पीना और सीसल आ रहा था। तो अभी हम किसमें देखेंगे, बीज से प्राप्त होने वाले रेशे में कौन सा आया था, एक तो कपास आया था, दूसरा क्या आया था, कापोक आया था। कपास भी बीज से प्राप्त किया जाता और कापोक भी बीज से प्राप्त किया जाता था, लेकिन जो कापोक है उसमें एक प्रॉब्लम थी, वो क्या थी, उसमें प्राकृतिक ऐंठन नहीं पाया जाता था, जिसके कारण क्या होता है, इसका यूज कपड़े बनाने में नहीं किया जाता है। इतना सबको याद होना चाहिए। और ये जो TEXTILE है, इसको बिना दो बार पढ़े, तीन बार पढ़े किसी को याद नहीं होगा, ये इतना आसान नहीं है TEXTILE. तो अब हम अब हम क्या शुरू करते हैं, जो बीज वाले में था, था पहला क्या था, पहला था कपास, दूसरा क्या था, कापोक। कपास का यूज़ हम क्या किस में करते हैं, वस्त्र बनाने में करते हैं, लेकिन कापोक का यूज़ वस्त्र बनाने में नहीं करते हैं। क्यों नहीं करते, इसका भी रीज़न है, क्योंकि इसमें प्राकृतिक ऐंठन ही नहीं पाई जाती है और जिस रेशे में जिस रेशे में प्राकृतिक ऐंठन नहीं पाई जाती है उसका हम कपड़ा नहीं बना सकते हैं। तो आज हम देखेंगे, अब हम देखेंगे फाइबर। अब हम आ जाते हैं अपने टॉपिक पर। इतना तो मैं आप लोगों को समझाने के लिए सिर्फ बताई थी इतना। अब हम क्या देखेंगे, अब हम देखेंगे कपास। कोई भी रेशा हम पढ़ने से पहले क्या करेंगे, उसको उसको तीन भागों में, तीन पार्टों में बांट देंगे। पहला क्या बांटेंगे, परिचय, उसका इंट्रोडक्शन करवाएंगे। इंट्रोडक्शन में हम क्या देखेंगे, उसका इतिहास देखेंगे, उसकी हिस्टोरी देखेंगे। दूसरा क्या होगा, चरण, उसके स्टेप्स के बारे में देखेंगे। स्टेप्स में क्या आएगा, प्रोसेसिंग आ जाएगी, इसमें कितने प्रोसेस होते हैं, क्या क्या होता है, ये सारी चीज़ इसमें आ जाएंगे। चरण में क्या आएगा, स्टेप्स आ जाएंगे और उसके प्रोसेसिंग आ जाएंगे, उसमें क्या किया जाता है, कैसे यूज किया जाता है क्या। और विशेषताओं में क्या देखेंगे, करेक्टरिस्टिक्स देखेंगे। इसमें क्या होता है, करेक्टरिस्टिक्स देखेंगे, इसमें क्या किया जाता है, इसमें भौतिक और रासायनिक दो प्रकार की विशेषताएं होंगी, इसमें कौन से केमिकल यूज किए जाते हैं, क्या किया जाता है इसमें, ये सब हम देखेंगे। अब हम क्या देखते हैं, अब हम देखेंगे अपना कपास या COTTON को देखेंगे। सबको समझ में आ गया कि जो भी कोई भी हम रेशा पढ़ेंगे उसको तीन पार्ट में भाग दे बांट देंगे हम। पहला क्या होगा, परिचय। परिचय में हम क्या देखेंगे, उसके इतिहास के बारे में देखेंगे। दूसरा होगा स्टेप्स, दूसरा क्या होगा, चरण या स्टेप उसके देखेंगे, स्टेप भी देखेंगे और इसी इसी में क्या आ जाएगा, प्रोसेसिंग भी आ जाएगी उसकी।
और तीसरा क्या देखेंगे, विशेषताओं को देखेंगे। अब हम आ जाते हैं अपने टॉपिक पर, कपास ले लेते हैं। अब क्या करेंगे, अब इसको मैं मिटा देती हूँ। अब आ जाएगा कपास। पहले हम ये जानेंगे कि कपास किस जगत का रेशा है, कहाँ से प्राप्त होने वाला रेशा है और इसमें किस चीज़ की प्रधानता होती है। क्यों इसको जानेंगे? क्योंकि एग्ज़ाम टाइम में सीधे सीधे क्वेश्चन कभी नहीं पूछे जाते हैं। ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं जो हमारी माइंड में हमको आता तो रहे, आता तो रहता है, लेकिन हम क्वेश्चन को देखकर क्या हो जाते हैं, कंफ्यूज हो जाते हैं। तो ये TEXTILE है, इसमें बहुत ज़्यादा माइंड लगाना पड़ेगा। तो हम पहले क्या देखेंगे, कपास कहाँ का रेशा है? कपास है प्राकृतिक जगत का रेशा, प्राकृतिक जगत का रेशा है। और प्राकृतिक जगत में कहाँ से है, तो मैंने अभी बताया कि प्राकृतिक जो जगत के रेशे हैं उसको भी तीन भागों में बांटा गया था। एक तो वानस्पतिक रेशे, दूसरा क्या था, दूसरा था, पहला क्या था वानस्पतिक रेशे, दूसरा था प्राणिज रेशे और तीसरा क्या था खनिज रेशे। तो जो कपास है वो कहाँ का रेशा है, वो वानस्पतिक का रेशा है। और जब वानस्पतिक रेशा होगा उसमें क्या होगा, उसमें सेलुलोज की प्रधानता होगी, इसमें क्या होगा, सेलुलोज होगा। वानस्पतिक रेशे में क्या होता है, सेलुलोज, सेलुलोज की प्रधानता होती है। कपास के रेशे में किस चीज़ की प्रधानता होती है, कपास में किस चीज़ की प्रधानता होती है, सेलुलोज। क्यों? क्योंकि ये वनस्पति रेशा है। वनस्पतिक जितने भी रेशे होंगे उसमें क्या होगा, सेलुलोज की प्रधानता होगी। अब क्या देखेंगे, ये तो हमने देख लिया कपास किस जगत का रेशा है, वानस्पतिक जगत का। और अगर वानस्पतिक जगत का रेशा है तो जाहिर सी बात है उसमें सेलुलोज की मात्रा होगी। अब हम ये देखेंगे कि वनस्पतिक जगत का रेशा है लेकिन ये कहाँ का रेशा है, ये बीज से प्राप्त होने वाला है या तने से प्राप्त होने वाला है या फिर पत्ती से प्राप्त होने वाला है। क्यों? क्योंकि जो वानस्पतिक जगत का रेशा था उसको भी तीन भागों में हमने बांटा था। पहला था, पहला क्या था, बीज से प्राप्त होने वाला, दूसरा था तने से प्राप्त होने वाला और तीसरा क्या था, पत्ती से प्राप्त होने वाला। यहाँ से क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट पूछे जाते हैं और हर एग्जाम में पूछे जाते हैं। Home science से रिलेटेड जितने भी एग्जाम होते हैं सारे एग्जाम से यहाँ से क्वेश्चन आते हैं। यकीन ना हो आप लोगों को तो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर उठा के आप देख लेंगे। और ये कहाँ का रेशा है, प्राकृतिक जगत का रेशा है। प्राकृतिक जगत का कहाँ से प्राप्त होने वाला रेशा है, तो ये बीज से प्राप्त होने वाला रेशा है। बीज से सिर्फ दो रेशे प्राप्त होते हैं, एक तो कपास, दूसरा कापुक। इतना सबको समझ में आ गया होगा। कपास प्राकृतिक जगत का रेशा है, प्राकृतिक जगत का रेशा है तो उसमें सेलुलोज की मात्रा होगी। और ये प्राकृतिक जगत, प्राकृतिक जगत का तो है लेकिन ये क्या होगा, वनस्पतिक जगत का है, वनस्पतिक जगत का है। यहाँ पर एक पॉइंट और लिखना पड़ेगा, वनस्पतिक, वानस्पतिक क्या होगा? ये वानस्पतिक जगत का रेशा है। वानस्पतिक जगत में कहाँ का रेशा है ये? वानस्पतिक जगत में कहाँ का रेशा है? तो वानस्पतिक जगत में ये बीज का रेशा है। ये कहाँ से प्राप्त होने वाला रेशा है? तो ये बीज से प्राप्त होने वाला रेशा है। कपास प्राकृतिक जगत का रेशा है। प्राकृतिक जगत के रेशे में कहाँ से होगा? वानस्पतिक रेशे में होगा। वानस्पतिक रेशे में अगर होगा, वानस्पतिक जगह से प्राप्त होता होगा तो कहाँ होगा? सेलुलोज इसमें मिलेगा, सेलुलोज यहाँ मिलेगा। ये जाहिर सी बात है, बान-, प्राकृतिक जगत के वानस्पतिक का है तो सेलुलोज युक्त रेशा होगा। और इसमें कहाँ से प्राप्त होने वाला है? इसमें भी ये प्राप्त होने वाला है, बीज से प्राप्त होने वाला रेशा है। इतना कंप्लीट हो गया सबका, इतना समझ में आ गया होगा। अब हम आगे बढ़ते हैं, कपास को देखते हैं कि कपास जो है ये आया कहाँ से है। कपास जो शब्द है ये कहाँ से आया है, कपास शब्द को देखेंगे हम। अब हम क्या देखेंगे, कपास के शब्द को देखेंगे। जो COTTON है वो आया कहाँ से, कपास क्या है, क्या देखेंगे हम, कपास क्या है। आप ऐसे इसको लिख सकते हैं, नहीं लिखे तो समझ लें कपास क्या है। अब हम इसको देखेंगे, कपास अरेबिक भाषा का शब्द COTTON है। कपास क्या है, अरेबिक भाषा का शब्द है। अरेबिक भाषा का भाषा का शब्द क्या है, COTTON है। क्या है, COTTON से बना है ये। कपास क्या है, तो कपास अरेबिक भाषा का शब्द COTTON से बना हुआ है। इतना कर, इतना सबका कंफर्म हो गया होगा, इतना सबका क्लियर हो गया होगा। अब हम आगे देखेंगे कि जो कपास है उसको और किस नाम से जाना जाता है, कपास को और किस नाम से जाना जाता है, क्या क्या कहा जाता है कपास को। तो कपास को क्या कहा जाता है, सार्वभौमिक रेशा कहा जाता है, यूनिवर्सल फाइबर कहा जाता है। क्या कहा जाता है, सार्वभौमिक, सार्वभौमिक रेशा। और क्या कहा जाता है, और इसको कहा जाता है रेशों का राजा, किंग ऑफ फाइबर कहा जाता है। क्या कहा जाता है, रेशों का, रेशों का राजा। एग्जाम टाइम में पूछा जाए कि सार्वभौमिक रेशा कौन सा है तो हम क्या बताएंगे, कपास बताएंगे। रेशों का राजा पूछा जाए तो हम किसे बताएंगे, कपास बताएंगे। और एक रेशा है ये, और इसको क्या कहा जाता है, मानव मित्रता, ह्यूमन फ्रेंडली रेशा क्या कहा जाता है इसे, ह्यूमन फ्रेंडली रेशा कहा जाता है। ह्यूमन फ्रेंडली रेशा इसे कहा जाता है। इसे तीन नाम से जानते हैं कपास को, पहला यूनिवर्सल फाइबर, दूसरा है king of, king of fibre कहा जाता है, और क्या कहा जाता है, ह्यूमन फ्रेंडली कहा जाता है।
और क्या कहा जाता है? ह्यूमन फ्रेंडली रेशा कहा जाता है। क्या? मानव मित्रता। क्यों कहा जाता है? क्योंकि जो ह्यूमन की बॉडी है, जो मनुष्य की बॉडी है, उसके अकॉर्डिंग ये रेशा होता है, इसलिए इसे क्या कहा जाता है? इसीलिए इसे ह्यूमन फ्रेंडली रेशा कहा जाता है। तीन नाम हम जान गए कपास के। यूनिवर्सल फाइबर या सार्वभौमिक रेशा पूछा जाए एग्जाम टाइम में तब भी कपास बताएंगे। रेशों का राजा किंग ऑफ फाइबर पूछा जाए तब भी कपास बताएंगे। ह्यूमन फ्रेंडली फाइबर पूछा जाए तब भी कपास बताएंगे। मानव मित्रता करके आए तब भी हम क्या बताएंगे? कपास बताएंगे। इसे ह्यूमन फ्रेंडली क्यों कहा गया है? क्योंकि ये ह्यूमन के बॉडी के टेम्परेचर के अकॉर्डिंग होता है ये रेशा। ह्यूमन बॉडी टेम्परेचर के अकॉर्डिंग जो होता है ये रेशा होता है, इसलिए जो हम गर्मी के मौसम में कौन सा, कौन से कपड़ों का ज़्यादा यूज करते हैं तो COTTON से बने हुए कपड़ों का हम ज़्यादा यूज करते हैं। अब हम क्या देखेंगे? अब हम कपास के, कपास का क्या देखेंगे? कपास को कितने भागों में बांटे थे हम? पहला तो इतिहास बांटे थे, दूसरा क्या था? विशेषताएं था, विशेष दूसरा क्या था? प्रोसेस था, स्टेप था, और तीसरा क्या था? उसकी विशेषताएं थी। अभी हम इसके इतिहास के बारे में, ये तो कुछ मेन मेन पॉइंट हैं इसकी, क्या है ये कुछ मेन इम्पॉर्टेंट पॉइंट है, इसलिए इसको जानना भी ज़रूरी है। अब हम क्या देखेंगे? अब हम देखेंगे इसके इतिहास के बारे में, इसका इतिहास क्या है, इसका इंट्रोडक्शन देखेंगे हम। कपास के इंट्रोडक्शन में क्या देखेंगे? पहले हम देखेंगे इसका जन्मदाता कौन है, कपास का जन्म किस देश से हुआ था, इसको हम देखेंगे पहले। अब हम क्या देखेंगे? अब हम देखते हैं कपास के इतिहास के बारे में कि कपास का उत्पाद, जो कपास की उत्पत्ति है वो कहाँ से हुई है, इसका जो जन्म है वो किस देश से माना जाता है। तो कपास का जन्मदाता जो है, यहाँ पे हम पॉइंट वाइज देख लेते हैं। कपास का जन्मदाता कौन सा देश है, कपास का जन्म कहाँ से हुआ था, तो जन्मदाता कौन सा है? भारत है। कपास का जन्मदाता, जन्मदाता क्या है? भारत है। कपास का जन्मदाता कौन से देश को कहा जाता है? भारत को कहा जाता है। और क्या देखेंगे हम इसमें, उत्पादन में प्रथम स्थान पर कौन सा देश है? कपास का जन्मदाता तो भारत है, जो कपास का जन्म हुआ था वो सबसे पहले कहाँ पे हुआ था? भारत में हुआ था। लेकिन उत्पादन की दृष्टि से जो पॉइंट ऑफ व्यू है, जो उत्पादन है इसका, उत्पादन की दृष्टि से सबसे नंबर वन पर प्रथम स्थान पे कौन सा देश आता है? तो अमेरिका आता है। जो उत्पादन में प्रथम स्थान किसका है? कपास के उत्पादन में प्रथम स्थान किसका है? कपास के उत्पादन में प्रथम स्थान कपास के उत्पादन में प्रथम स्थान अमेरिका का है। ये पॉइंट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, यहाँ से हर बार क्वेश्चन पूछा गया है और इस बार भी पूछा जाएगा। क्या कपास के उत्पादन के क्षेत्र में जो सबसे प्रथम स्थान पर है, जो सब फर्स्ट नंबर पे है, वो कौन सा देश है? वो है अमेरिका। क्या है? कपास के उत्पादन में प्रथम स्थान किसका है? अमेरिका का है। और द्वितीय स्थान किसका है? भारत का है। जन्मदाता भारत है, लेकिन प्रथम स्थान में इसमें जो उत्पादित किया जाता है कपास को सबसे ज़्यादा कहाँ पर किया जाता है? अमेरिका में। और दूसरे नंबर पर कौन सा देश है? भारत है। द्वितीय स्थान पर कौन सा देश है? भारत है। द्वितीय स्थान पर स्थान पर कौन सा देश है? भारत है। इसके कुछ मेन मेन पॉइंट हम देखेंगे और यहाँ से क्वेश्चन बनते भी हैं, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है सबके लिए। अब हम क्या देखेंगे, जो कपास के पेड़ की लंबाई होती है वो कितने इंच होती है। पेड़ की लंबाई, कपास के कपास के पेड़ की पेड़ की लंबाई कितने इंच होती है। यहाँ पे किस चीज़ की लंबाई हम देख रहे हैं, यहाँ पे कंफ्यूज नहीं होना है। पेड़ की लंबाई और रेशे की लंबाई अलग-अलग है। अभी हम क्या देख रहे हैं, कपास के पेड़ की लंबाई, कपास के पेड़ की लंबाई कितनी होती है? थ्री पॉइंट सिक्स, तीन पॉइंट सिक्स, कहीं कहीं ये लिखा है तीन से तीन, तीन पॉइंट, थ्री पॉइंट सिक्स या फिर four point six, four point six कितना होता है, ये फिट होता है। अगर एग्ज़ाम टाइम में देखा जाए 3.6 लिखा रहे या 4.6 लिखा रहे, दोनों में से कोई भी अगर हमें मिल जाए तो हम टिक लगा देते हैं। क्यों? क्योंकि TEXTILE में जो एक ही हर बुक में क्या होता है, इसमें अलग-अलग चीज़ें दी हुई हैं। तो क्या होता है, किसी बुक में 3.6 दिया गया है तो किसी बुक में 4.6 दिया हुआ है। तो हम क्या देखेंगे यहाँ पे, यहाँ पे हम इसी को देख लेंगे कि इसमें से कोई भी अगर हमें दिख जाए तो हम क्या करेंगे, वहाँ पर टिक लगा देंगे। और रेशों की लंबाई कितनी होती है, कपास के रेशे जो होते हैं उसकी लंबाई कितनी होती है, कपास के, कपास के रेशे की लंबाई, रेशे की लंबाई कितनी होती है, कपास के रेशे की लंबाई दो इंच से लेकर ढाई इंच तक होती है। दो, दो इंच या फिर ढाई इंच होती है। ऐसे जो निशान लगाते हैं ये इंच का निशान है, इसको भी सब लोग जान लो। तो जो कपास के रेशे की लंबाई है वो ढाई, दो से ढाई इंच के बीच में होती है। दो इंच मिले हमें कहीं पे लिखा है वो ऑप्शन में एग्जाम टाइम में, या फिर ढाई इंच मिले तो हम उस पर टिक लगा देंगे। दोनों में से एक ही मिलेगा तो हम उसी पे टिक लगाएंगे। अब हम आगे देखते हैं, जो भारत है, जो द्वितीय स्थान पर भारत है, लेकिन भारत में कहाँ कहाँ पर जो है इसका उत्पादन ज़्यादा होता है, भारत में कहाँ कहाँ पर होता है, भारत में, भारत में कहाँ कहाँ पर कपास का उत्पादन ज़्यादा होता है? तो गुजरात, महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश में। कहाँ होता है? गुजरात, गुजरात, महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश में होता है। ये एक पॉइंट हो गया। अब हम आगे देखते हैं अब क्या होगा इसमें। मिस्र के कपास को सबसे अच्छी गुण वाला कपास कहा जाता है। जो मिस्र का कपास है, सबसे अच्छी जो गुणवत्ता होती है, जो क्वालिटी होती है, जो सबसे अच्छी क्वालिटी होती है वो कहाँ के कपास में होती है? तो वो होती है मिस्र के कपास में। मिस्र के कपास को क्या कहते हैं? मिस्र के कपास में, मिस्र के कपास को उच्च गुणवत्ता वाला, उच्च गुणवत्ता वाला कपास माना जाता है, कपास कहा जाता है। एग्जाम टाइम में पूछा जाए कि सबसे अच्छी गुणवत्ता कहाँ के कपास में होती है, तो हम क्या बताएंगे? मिस्र में जो कपास पाया जाता है उसकी गुणवत्ता सबसे उत्तम होती है, सर्वोत्तम होती है। क्यों होती है? क्योंकि जो कपास है उसकी जलवायु कैसी होनी चाहिए? उसे क्षारयुक्त काली मिट्टी होनी चाहिए और उसकी जलवायु उष्णकटिबंधीय होनी चाहिए। तो जो मिस्र का, मिस्र की जो मिट्टी है वो क्षारयुक्त काली मिट्टी है और वहाँ की जलवायु उष्णकटिबंधीय है, इसीलिए यहाँ पर जो कपास मिलता है वो सबसे बेस्ट क्वालिटी का होता है, बेटर क्वालिटी का होता है। इसीलिए जन्म तो इसका भारत में हुआ था, लेकिन सबसे ज़्यादा उत्पादन में जो प्रथम स्थान है वो अमेरिका का है और सबसे अच्छी गुणवत्ता वाली कपास मिस्र की होती है। अब हम देखेंगे कि इसकी जलवायु कैसी होनी चाहिए। जलवायु उष्णकटिबंधीय होनी चाहिए। कपास के लिए जलवायु कैसी होनी चाहिए? उष्ण कटिबंधीय, उष्णकटिबंधीय जलवायु होनी चाहिए, इसके लिए चाहिए। अब हम अगला पॉइंट देखते हैं, इसमें मिट्टी कैसी चाहिए? उष्णकटिबंधीय जलवायु चाहिए इसे, और क्या चाहिए? क्षारयुक्त काली मिट्टी चाहिए इसे। कैसी मिट्टी चाहिए? क्षारयुक्त, क्षारयुक्त काली मिट्टी चाहिए इसे। जो मिस्र की कपास है उसमें ये दोनों क्वालिटी इसको मिल जाती है। मिस्र की जो जलवायु है वो उष्णकटिबंधीय होती है और वहाँ की मिट्टी क्षारयुक्त काली मिट्टी है, इसलिए वहाँ की जो कपास है वो सर्वोत्तम कपास कहलाती है। सबसे अच्छे क्वालिटी वाली कपास जो है वो मिस्र की कपास कहलाती है। अब हम इसके जीवन चक्र के बारे में देखेंगे। ये तो थे कुछ मेन मेन पॉइंट। अब हम क्या देखेंगे? अब हम इसको, इसके जीवन चक्र के बारे में देखेंगे कि इसका जो लाइफ है वो कितने दिन का होता है, कितने दिन में तैयार होता है।
जीवन चक्र, COTTON का जीवन चक्र कितने दिन का होता है? इसमें क्या होता है, 200 दिन लगते हैं, 200 दिन या फिर एक वर्ष का टाइम लगता है इसके बीज को बोने में, बड़ा होने में, कपास, कपास का फूल आने में, फिर उसके, उसमें रुई आने में, उसको पकने में, ये सारे जो काम होते हैं, ये जो सारी प्रोसेस है उसको करने में कितना टाइम लग जाता है, 200 दिन या फिर एक वर्ष लग जाते हैं। जीवन चक्र इसका कितना होता है, 200 दिन या फिर एक वर्ष। एग्जाम टाइम में पूछा जाए कपास का जीवन चक्र तो हम क्या बताएंगे, 200 दिन से लेकर एक वर्ष तक लग जाता है। और क्या देखेंगे इसमें, अब हम देखेंगे जो भारत में पहला मील है वो कब लगा था। कपास का पहला मील भारत में कब लगा था? भारत में, भारत में पहला मील, कपास का पहला मील कब लगा था? तो 1818 में खुला था। और कहाँ पर खुला था? कोलकाता में। कहाँ पर खुला था? 1818 में, 1818 में कहाँ खुला था? ये कहाँ खुला था इसका मिल? कोलकाता में। पहले कहाँ खुला था? कोलकाता में। और दूसरा मील इसका कहाँ पर खुला? तो दूसरा मील इसके बाद अट्ठारह सौ चौवन में, 1854 में कहाँ पर खुला? बम्बई में या मुंबई में खुला। कहाँ पर? अट्ठारह सौ चौवन में इसका दूसरा, जो दूसरा मील था वो कहाँ पर खुला? अट्ठारह सौ चौवन में। और खुला कहाँ था? मुंबई में। ये तो हो गए इसके इतिहास के, इसके इंट्रो, इंट्रोडक्शन के बारे में हम लोगों ने देखा। अब हम क्या देखेंगे, इसके प्रोसेस के बारे में देखेंगे। यहाँ तक सबको समझ में आ गया होगा। और जो TEXTILE है उसे एक बार नहीं, उसे कई बार पढ़ना पड़ेगा सबको। अब हम देखेंगे, अब हम देखेंगे COTTON के प्रोसेस, प्रोसेस भी कहते हैं इसे और शब्दावली भी कह सकते हैं। और यहाँ से पक्का है एक दो क्वेश्चन तो ज़रूर से ज़रूर आएगा, ये आप लोग नोट कर लीजिए। टीजीटी हो, पीजीटी हो या फिर नेट हो, कोई भी एग्ज़ाम हो, ए टू जेड कोई भी एग्ज़ाम हो, वो जो कि HOME SCIENCE का हो, तो वहाँ पर यहाँ से क्वेश्चन पूछे ही पूछे जाएंगे। अब क्या देखेंगे हम यहाँ पे, ये बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। इसमें क्या होता है, यहाँ से कोई एक चीज़ दे दिया जाता है। इस बार खुद ही पूछा गया था कार्बोनाइजिंग क्या होता है, वो हम ऊल में पढ़ेंगे। तो यहाँ से ज़रूर एक दो क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ये क्या है, हार्वेस्टिंग क्या होता है, अभी हम कपास का पढ़ लें तो कपास के प्रोसेस या शब्दावली को पढ़ेंगे। जैसे जैसे हम एक एक पॉइंट पढ़ते जाएंगे, एक एक पार्ट को, तो हम उसके सारे पार्ट को या उसके प्रोसेस को, उस, उसमें जो शब्दावलियाँ यूज होती हैं सब हम देखेंगे। हार्वेस्टिंग क्या होता है, हार्वेस्टिंग मीन्स होता है कोई को एकत्रित करना।
हार्वेस्टिंग मीन्स क्या होता है? कोए को एकत्रित करना। कोए मीन्स क्या होता है? जो कपास के जो पोड्स होते हैं, पोड्स होते हैं, सब लोगों ने देखा होगा, जो गांव के साइड के होंगे उन्होंने देखा होगा कि कपास के पोड्स कैसे होते हैं, कुछ इस साइड, इस ऐसे ही होते हैं। कपास के जो पोड्स होते हैं, जो कोए होते हैं, उसी को जो इसका जो फूल होता है, यहाँ से इसका फूल निकलता है, उसके बाद क्या होता है, जब ये पक जाता है तो वही रुई बन जाता है। तो क्या बोल रहा है यहाँ पे, कोए को एकत्रित करना या उसके पोड्स को एकत्रित करना, यही जो होता है इसी को एकत्रित करना ही हार्वेस्टिंग कहलाता है। दूसरा क्या है, गिनिंग है। गिनिंग मीन्स क्या होता है, बिनौलों को निकालना। बिनौले मीन्स क्या होता है, उसके बीज को निकालना। कपास के अंदर जब कपास के हम पोड्स को तोड़ेंगे तो उसमें रुई निकलेगा निकलेगा और रुई के बीच बीच में उसमें बीज होते हैं। और बीज किस कैसे होते हैं, तो बीज कुछ इस साइड ऐसे होते हैं उसके बीज, और ब्लैक कलर के बीज होते हैं। तो बीज को निकालना, बिनौले से बिनौले निकालना या उसके बीज को निकालना गिनिंग कहलाता है। गिनिंग मीन्स क्या होता है, बिनौले निकालना। सॉर्टिंग, सॉर्टिंग क्या होता है, छटाई करना। छटाई करने मीन्स क्या होता है, लंबाई के आधार पर, गुणवत्ता के आधार पर और रंग के आधार पर जो हमने पोट्स को लिया है, पोट्स से जब हमने बिनौले निकाल दिए हैं तो अब क्या करेंगे, उसकी छटाई करेंगे। लंबाई के आधार पर, गुणवत्ता के आधार पर और कलर के आधार पर या रंग के आधार पर। बेलिंग क्या होता है, बेलिंग मीन्स होता है गांठ बांधना। जो जितने भी रुई हमारे पास इकट्ठा हो गए, जब हम उसमें से उसके बिनौलों को निकाल देंगे और उसको क्या कर देंगे, छाट देंगे, तो हमारे पास जितनी भी रुइयाँ होंगी उसको हम अलग-अलग से गट्ठर बांध देंगे। गट्ठर बांधना ही क्या होता है, गांठें मारना होता है। क्यों किया जाता है ऐसा, क्योंकि यहाँ से अब सीधे ये मिल में जाएगा। यहाँ से क्या जाएगा, अब घर पर कोई भी प्रोसेस नहीं होने वाले हैं। अब क्या होगा, ये सीधे मिल में जाएगा। अब जितने भी प्रोसेस होंगे वो सब मिल में होंगे। तो बेलिंग क्या होता है, जो अलग-अलग रंग के जितने भी अलग गुणवत्ता के आधार पर जो भी हमने छाटा है उसको उसको क्या करेंगे, अलग-अलग से उसको गांठ मार के रख देंगे। अब रख देंगे तो क्या मतलब होगा, अब वो मिल में जाने के लिए तैयार हो गया है। ओपनिंग एंड ब्लेंडिंग क्या होता है, ओपनिंग एंड ब्लेंडिंग मीन्स होता है खोलना और मिलाना। अब मिल में क्या होगा, मिल में इसको क्या किया जाएगा, मिल में क्या किया जाएगा, जो हम COTTON के जो कपास के हमने गांठें बांधी थी, ओपनिंग एंड ब्लेंडिंग होगा वहाँ पे, मिल में होगा। ये कहाँ पे होगा, मिल में होगा। जितने भी कपास होंगे उसको खोला जाएगा, उसकी जो गांठें बंधी थी वो खोला जाएगा और सारे के सारे उसको क्या किया जाएगा, आपस में मिला दिया जाएगा। जितने भी कपास होंगे, जितनी भी रुइयाँ हैं उसे क्या किया जाएगा, उनको आपस में मिला दिया जाएगा। उसके बाद क्या होगा, कोर्डिंग एंड डबलिंग होगा। क्या होगा, कोर्डिंग एंड डबलिंग होगा। कोर्डिंग मीन्स क्या होता है, धुनाई होगी और क्या होगा, दोहराया जाएगा। धुनाई मीन्स क्या होता है, धुनाई मीन्स क्या होता है, उसको पिटाई, उसको पीटा जाएगा। पीटा जाने का मतलब क्या होता है, जो हमने गांठें बांध दिया था, गांठें बांधने के बाद वो सीधे मिल में चला गया, तो मिल में जाते टाइम या गांठें बांध के रखने टाइम क्या होता है, उसमें फिर से गंदगी आ जाती है। उस गंदगी को निकालने के लिए क्या किया जाता है, धुनाई किया जाता है और उसको डबलिंग किया जाता है, उसे डबल कर दिया जाता है। धूल मिट्टी निकालने के लिए क्या किया जाता है, उसे उसे क्या किया जाता है, धुनाई किया जाता है। मार्केट वगैरह जब गए होंगे ठंडी के मौसम में तो हर मार्केट में ही दिख जाता है, जहाँ पर रजाई वगैरह बनती है वहाँ पर क्या किया जाता है, पहले उसको धुनते हैं, उसको पीटते हैं, तो उससे क्या होता है, जो धूल मिट्टी कुछ भी जो उसकी अशुद्धियाँ रहती हैं वो सारी निकल जाती हैं। अब क्या होगा, कॉर्डिंग एंड डबलिंग के बाद क्या होगा, फिर होगा उसकी कॉम्बिंग। कॉम्बिंग मीन्स क्या होगा, कंघी किया जाता है। फॉर एग्जांपल जैसे हम अपने बालों को कंघी करते हैं सुलझाने के लिए, एक आकार देने के लिए, एक साइज़ में लाने के लिए, उसी तरह से क्या किया जाता है, कॉम्बिंग किया जाता है। किसका किसका किया जाता है, COTTON का या रुई का किया जाता है, उसको भी सुलझाया जाता है या उसे एक आकार दिया जाता है, वही कहलाता है कॉम्बिंग। उसके बाद क्या होता है, ड्राविंग होता है। ड्राविंग मीन्स क्या होता है, खींचा जाता है, उसे क्या किया जाता है, उसे खींचा जाता है। ड्रॉविंग मीन्स क्या होता है, उसे खींचा जाता है। उसके बाद क्या होता है, रोबिंग। रोबिंग मीन्स क्या होता है, उसे घुमाया जाता है। <clears throat> और क्या होता है, उसे घुमाया जाता है। घुमाया मतलब क्या होता है, उसे थोड़ी सी ऐंठन दी जाती है या फिर उसे घुमाया जाता है, या हाथ से भी किया जा सकता है और मशीन से भी किया जाता है। रोबिंग वही होता है, उसे गोल गोल घुमाना। सिल्वरिंग क्या होता है, सिवरिंग क्या होता है, सिवरिंग क्या होता है, पोनी बनाना। अब उसकी क्या की जाती है, उसकी पोनियाँ बना दी जाती हैं, छोटे छोटे आकार में उसे बांट दिया जाता है, बांध दिया जाता है। उसके बाद क्या किया जाता है, वीविंग। उसके बाद क्या किया जाता है, बुनाई किया जाता है। यहाँ पे जो रोविंग है इसको ज़्यादातर तो मशीन से ही किया जाता है, मशीन या हाथ दोनों से कर सकते हैं, जैसे जहाँ पर सुविधा हो। उसके बाद सिल्वरिंग किया जाता है, उसकी पोनियाँ बना दी जाती है। अब क्या होगा, अब उसे वीविंग बुनाई किया जाता है। बुनाई मीन्स क्या होता है, अब उसे ताने और बाने के फॉर्म में रख दिया जाता है। बुनाई मीन्स क्या होता है, ताने और बाने के रूप में उसे कर दिया जाता है, करघे पर चढ़ा दिया जाता है। उसके बाद क्या होगा, फिनिशिंग, जब उसकी बुनाई हो जाएगी, ताने और बाने के फॉर्म में वो आ जाएगा, तब क्या होगा, उस पर परिसज्जाएँ की जाती। फिनिशिंग मीन्स क्या होता है, परिसज्जाएँ। और जो जो ताने और बाने के रूप में जो कपड़े होते हैं, उतरे हुए कपड़े होते हैं, उनको क्या कहते हैं, ग्रे गुड्स कहते हैं। और वो कपड़े हमारे यूज के लायक नहीं होती, उस पर विभिन्न तरह की परिसज्जाएँ की जाती है, तब जाके हमारे वो कपड़े हमें पहनने के योग्य होते हैं। तो ये क्या हुआ, बीबिंग किया जाता है। बीबिंग मीन्स होता है बुनाई, उसे ताने और बाने के फॉर्म में लाया जाता है। फिर क्या होता है, उस पर फिनिशिंग किया जाता है, परिसज्जाएँ की जाती है उस पर, उसे डाइंग किया जाता है, उसकी रंगाई की जाती है, उसे प्रिंटिंग, उसे की छपाई की जाती है। ये हो गया प्रोसेस। प्रोसेस किसका है, COTTON का। और ये प्रोसेस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, मैं बार बार बोल रही हूँ, आप लोग इसको रट लो। इसका अगर ट्रिक भी मांगोगे तो हम ट्रिक बना कर देंगे, लेकिन जिसको भी ट्रिक चाहिए वो वो कमेंट बॉक्स में बोले कि हमें ट्रिक चाहिए इसका, तो मैं इसको बना के दूंगी। सो थैंक यू, मिलते हैं अगली क्लास में।